दिनांक 11 दिसंबर की रात को अज्ञात आरोपियों द्वारा शिवपुरी शहर में दो ATM काटकर करीब 42 लाख रुपए की चोरी की घटना को अंजाम दिया, जिन्हें शिवपुरी पुलिस द्वारा आरोपियों को गिरफ्तार किया है, जिस पर से थाना फिजिकल पर अज्ञात चोरों के खिलाफ अपराध पंजीबद्ध कर विवेचना में लिया गया। उक्त घटना को गंभीरता से लेते हुए पुलिस अधीक्षक शिवपुरी राजेश सिंह चंदेल के निर्देशन में एवं अतिरिक्त पुलिस अधीक्षक शिवपुरी प्रवीण भूरिया, SDOP Shivpuri Ajay Bhargava के मार्गदर्शन में थाना प्रभारी फिजिकल कृपाल सिंह राठौड़ की टीम के साथ घटना के फुटेजों के आधार पर अज्ञात चोरों की तलाश जारी की गई। घटना के सीसीटीवी फुटेज उत्तराखंड, हरियाणा, मेवात, राजस्थान राज्यों में सर्कुलेट करवाए गए, जिससे मेवात से एक सूचनाकर्ता ने थाना प्रभारी फिजिकल को सूचना दी कि इस प्रकार की घटना को यहां के कुछ लोग अंजाम देते हैं। हो सकता है कि शिवपुरी में जो घटना घटित हुई है उन्हें वहां जाकर धर दबोचा है। शिवपुरी से यूसुफ खान की रिपोर्ट।
और अंदर कर अंदर। सर, जो आज जो आरोपी पकड़े, किस चीज़ के आरोपी है, क्या घटना की थी?
ये हमारे शिवपुरी शहर में 11 दिसंबर की दरमियानी रात को दो ATM को शटर काटकर उसमें से पैसे 42 लाख रुपए चोरी कर ले जाने संबंधी घटना थी। तो इसको माननीय पुलिस अधीक्षक महोदय द्वारा बड़ी गंभीरता से लेते हुए मेरे और SDOP के नेतृत्व में टीम बनाई गई थी। टीमों ने लगातार मेहनत करके ये कुछ इनको ट्रेस करने की कामयाबी हासिल की है। इसमें चार अन्य जो 5 आरोपी थे उनमें से 4 आरोपी हरियाणा मेवात पुलवामा के रहने वाले हैं और एक स्थानीय व्यक्ति था। चूँकि ये घटना बहुत गंभीर घटना थी, इसको बहुत प्रायोरिटी से लिया गया था। तो कुछ फुटेज और ये सारी चीज़ें हमने अन्य राज्यों के हमारे ATS को और पुलिस को शेयर किए थे। तो हमें कुछ गोपनीय इन्फॉर्मेशन मिली है कि हरियाणा के मेवात जिले के एक पुलवामा थाना है, वहाँ के आसपास के किसी गांव के व्यक्ति हो सकते हैं। तो SDOP Shivpuri और AD team और हमारे फिजिकल थाना प्रभारी कृपाल राठौड़ के नेतृत्व में हमने एक टीम वहाँ पे भेजी थी। हमारी टीम के द्वारा स्थानीय पुलिस की मदद से एक व्यक्ति को गिरफ्तार करने में सफलता हासिल की। उससे गहराई से पूछताछ करने पर उन्होंने घटना को कबूल किया है। इन लोगों ने 4 लोग ये और एक हमारे स्थानीय व्यक्ति से मिलकर इन्होंने रात को यहाँ से एक हमारे स्थानीय एक बिजनेसमैन है, उनकी गाड़ी किराए से ली थी। उस गाड़ी की किराए से लेके इन्होंने इस प्रकार की घटना को अंजाम दिया था और इन्होंने पैसा शटर काट के 42 लाख के आसपास रुपया चोरी करने का अपराध किया था। बाद में इन्होंने अपना बंटवारा कर लिया था। पूछताछ के दौरान ये बताया गया कि इन्होंने आधा आधा पैसा करीबन प्रति व्यक्ति 8 लाख के हिसाब से इन्होंने बंटवारा किया था और फिर घटना को अंजाम देने के बाद ये बाई रोड बाई ट्रेन ये वापस अपने अपने घर चले गए थे। तो इसको ट्रेस करने में सफलता प्राप्त की है।
कितने आरोपी पकड़ में आए हैं?
इसमें अभी वर्तमान में 2 आरोपी मिले हैं, अभी 3 आरोपी और शेष हैं जिनकी लिए हमने टीम अभी रवाना कर दी है और जल्दी सफलता मिलेगी।
रुपए कितने बरामद हुए?
अभी 6,20,000 रुपये अभी इन लोगों से बरामद हुए हैं। बाकी लोगों इनका पीआर लिया गया है, पीआर के माध्यम से और पैसे बरामद की कार्रवाई।
सर, पहले से भी आरोपी को कोई?
हाँ, ये तो लिस्टेड लोग हैं और उस पर वहाँ कई इन्होंने इस प्रकार की घटनाएं पूर्व में की है। इनमें से 2-3 जो आरोपी हैं वो हमेशा इस प्रकार की घटना घटित करते रहते हैं। हालांकि वो अभी हमारे पकड़ से बाहर है, लेकिन फिर भी हम बहुत जल्द गिरफ्तार कर लेंगे।
सर और भी सर ATM से कटने की सर जो घटना है क्या इन्होंने इनके द्वारा की गई थी कोई और भी?
नहीं, अभी पूछताछ में इस प्रकार की कोई घटना सामने नहीं आई है। अभी और पूछताछ करते हैं कि इस प्रकार की घटना सामने आती है तो हम संबंधित जहाँ इस प्रकार की घटना हुई उनको सूचित करेंगे।
सर, लोकल का जो व्यक्ति है वो पकड़ में आ गया आरोपी?
हाँ, लोकल का जो व्यक्ति है वो पकड़ में आ गया है और उन्हीं से ही सारी चीज़ें हमने बरामद अभी कर रहे हैं और पूछताछ भी कर रहे हैं।
हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं हमारा चैनल SW24 news। हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें।